अस्तामिलेकूम तक दिखा रहा हूं जो मेन रोड है ना जो तक लागंग मिया वाली रोड है उस साइड से यह का व्यू होगा इससे अभी जो इसके गुमबद बने इन गुमबद से उपर तकरीब दो फुट तक मज़ीद जाएगी और वहां पर जाके फिर इसका जाना नंटकर लेगा इसका पर जो है जो है यह मैंने आपको उन दिन बताया था लेकिन अभी आपको फुर्चर आजाएगी जिसका दर्वाजा है यह साइड वाला दर्वाजा और इस तरह आगे में पड़ा दर्वाजा जो हमने रखा है तकरीबर बारा पुट इसकी चोड़ाई है और इसमें यह है क इसी तरह अग्ला जो है वह इसी तरह हमारा यह साइड़ वाले दो छो है यह आच अट वट के है और इन में दो दो फुट का लगएगा शीशा साइड़ों के और दरम्यान में 4 फुट का जो हमारा दर्वाजा हो rethink और संटर वाले का तोटल रबारा फुट है और बारा फु कम करके हम साइडों से शीशे लगा कि उसके बाद इसको हम कर देंगे छे फोट का दर्वाजा यह जो है एरिया यह आपको सामने वो जो गुंबद नजर आ रहा है वाइड कदर का यह इमाम बारगा है जो दरबटा रोड पे है और इसके साथ यह जो बिल्डिंग नजर आ रह उनकी है या फिर उसी गुंबद के पीछे जो एना वो एक मस्चिद नजर आ रही है वो जो साइडात का कबरिस्तान है उसके साथ मस्चिद है और इसी जो बिल्डिंग है इसके कारनर पे जहां पे जो में रोड है जो दंदा दरबटा की तरफ जाता है उसका वो कारनर नज जा रहा है शहर की तरफ और एक रस्ता दरबटा की तरफ जा रहा है यह मस्चिद की जो वाली साइड है इसके अंदर यह हमारी चार खिड़किया है यह आप देख ले और इनकी उपर भी जो जगह बनी है इसमें भी बाहर उसी तरह आउटर साइड से वह बननी है और उपर जाएगी यह हमारा महराब है तो महराब के अंदर हो जो सामने आपको स्राख नजर आ रहा है बड़े वाला यह हम ने यहां पर दोनों साइडर पर दो रखी है हम ले यहां पर हम इसको लगा देंगे ग्रिल वेरा और शीशा वेरा लेकिन यह रखी इसलिए है कि ताके वेंटिलेशन हो और यह इसमें हमने एक महराब के अंदर सी दर्वाजा रखा है यह बैक साइड पर हमारी इतनी जगा मौजूद है यह इसलिए रखा है कि अगर बड़ी मतलब हमारा मरकज बन रहा है तो कोई अगर हमारे पास बाहर से गस्ट आता है कुछ स्पीकर कोई भी जो है तो वो हमारे जाना होता के जहां पर डारेक्ट महराब के अंदर से ही वो स्टेज पर तश्रीफ ले आएं बजाए इसके कि वो पूरे हाल से हो क्या है यह हमारी जाना मेन तलागंग मिया वाली रोड वाली जो साइड है वो है इसमें भी यह आपको नजर आ चार इसकी खिडकियां है और यह जो है सामने यह जगा यह वाल जो है इसको हम ने अचली रखा है यह थोड़ी से हम बाहर कर देंगे यह कुर्ण पाक वैदा रखने के लिए जो एना जितनी हमने इसका लहन्टर बाहर निकाला है वहां पर जाकर दूसकी चुनाय होगी इस बाकी यह दरम्यान में से अभी तक फिलहाल खाली है इसमें इतर दरम्यान में यह जहां पर इंटे पड़ी है यहां पर दो हमारे वह बड़े कालम आएंगे जिनकी उपर हमारा फिर लंटर के जाना वह बीम डलेंगे तो अब तक की जो है प्राग्रस हो यह है इंशालला हुल अब दो आपको दिखाता जाओंगा यह हमने पहले काम किया हुआ था वह तो आपको नजर में है अभी हम जैना जैना इस प्राइशा हम पूल पर टाप से ली दिखाता हूं तो कमरें के साथ हमने जैना वाइश्रूम भी अटैच्च तिया था यह कमरा जैना एक वाइश्र अगर कोई हमारा विएपी गेस्ट आता है तो वज़ा इसकी को वहां पर वाश्रूम जोज करें वो जो है ना इस साइड से इस्तमाल को तो यह हमारी साइड से सीड़ियां जा रही है उपर जो हमारी छट है ना कमरों की इसकी उपर दाने के लिए हमने च्छत रखी है यह अगर हम इस छट को इस्तमाल करना चाहें तो वह च्छत भी इस्तमाल हो सकती है यह जनाब सामने अभी जो है व्यू है मस्चिद का यह वही एरिया फिर आपको नजर आ रहा है जो रोड वाली साइड का है और दूसरी साइड पर दिवार भी बांच चुकी है यह शेड बना है बड़ा ताके अगर हमारा ब्रामदा ना हो तो यह शेड जो है हमारी बारिश वहरा या उस वज़े से प्रोटक्शन करें तो अब तक की जो अपडेट है वो यह है इन्शालाब जो भी इसमें मजीद अपडेट होगी आपको उससे आगाह कर देंगे अस्सलाम अलेकुम टTr buna कर दोता है कर दो कर दो कर दो भी उससे आपका दो यह हो यह हमारा बुका हो में तोले कर दो के तो कि ऻ 라고ग़न कर दो कर द一个 में तो यह हमारा बना आपको Kограф है और दो